जूजर ये इसपीट से चोकलेट साथ मा लिदी चलो चलो जन्दी क्लास में अरे ये कोल है? ये मेर पापा की दुकार में काब करते है साफ सफाई का अबास ने जटको लागो दोस्तो आज नी जूटी चकाचोन अने फेशन नी जिन्दगी अने पैसो अने नाम कमावानों एक जुनून एवा वकत मां अकसर लोगो वो लोगों ने हकीर अने फकीर समझवा लागे चे जे कभी एना लिए मददगार बना एने आगे वदावाना लिए एस उन्वान पर एक बहतरिन स्टोडी चे धनी पसना उससे आपने एन टक देखिए लाइक करिए, शेर करिए, सब्सक्राइब करिए शुपरिया दोस्ते वाउ, कितनों क्यूट चे छोटी छोटी आँखो छोटी छोटी उंगलियो एक डम डोल जिम लागी रोए हो चे बुद्धू, सगला न्यूबोन बेबी एवा जोई छे हाँ यार सकीना, आने हाथों मा लेवा बादे अब्बा नी जो फीलिंग आवी रेचे मन करेचे, पोतानू सगलू आना पे लुटावी दो मारा चान ने कोई कमी नहीं थावादो जे कमी मारी लाइफ मा आती, इन्शाला आनी लाइफ मा नहीं थावादो मोंगा इसकुल मा पड़ाविस, चाहे मने कितनी भी मेनत केम ना करवू पड़े मोटो मानस बनाविसाने पन आ सोचवा ओलो पॉइंट चे अब्बास, हम ना लग अपन बे था हवे आनी जिम्मेदारी औने तमारा ख्वाबों भी इतना मोहता चे कीविर थे करी सो, तमारा तीचिंग ना जॉब मा कई इतनू थोड़ी थाई चे त्यूशन ने सेलरी मिलावी ने आ जिम्मेदारी साथे कीविर थे सर्वाइफ करी सो फिकर ना करो, खुदाय फर्जन आ पूछे तो एना साते इनू रिजग भी आपसे में हवे सी त्यूशन नी बे बेचेस और वदावी देस त्यूशन नी बैच न वदाओ, जी स्टूडन आवे चे, स्टिकली सगला से फीस लो हर बेच में बेतीन स्टूडन तो फ्री मा पडाई रहा चे, वो समीर से पैसा लिधा पाच मन्स से फ्री मा पडाई रहा चे अरे समीर ना अबबा गुजरी गया चे, कै नहीं, एनो सिलो मल से ये बच्चाओं मा कईना अब्बा नथी तो कईना अब्बा छे तो काम नथी मारू काम इल्म वाटूँ छे में पैसा ना लिये ये लोगोंने तालिम से मेरूं नथी राखी सकतो तमने खबर छे समीर वो दिवस मना करवाने आयो थो कि वो पढ़ाई नहीं कड़ी सके पन वो गनो जहीन छे में ये कईयो तू पढ़ाई कर में पैसा ने लो अने तने और भी के पैसा जो तो मने केजो एनी आखो मा आशू आवी गया मारा गले लागी गयो अब्बास ये पहली वार जूजर ना देखवा बात मन बनावे लिदू थो कि जे खवाईश एनी अदूरी रही गई थी करियर बनावानी ये जूजर साते नहीं थाई अब्बास ये बेचेस वदावी दिदी अने कूरियर डिलिवर नूँ भी काम चालू कड़ी दिदू जूजर मोटा ठावा लागा एहनी परवरिश गनी शाही तरीका से ठाई रही थी जेना वासते अब्बास अने सकी नाए पोटा नी खवाईशो खवाबोने दबावी न पोटे साधा कपडा मरेता अने जूजर ने मोंगा ड्रेस लाउता अने जे ये मांगता बस ये लावानों जुनून रहतो जूजर मोटा ठे रहा था इस्टार्टिंग एजूकेशन अच्छा इसकुल मत हया अने सिक्स बाद एने सीटी ना सबसे मोटा इसकुल मा करता पन जे माहोल ये जूजर ने आपी रहा था जूजर मा बदलाव आवी रहा थो क्लास मा बीजा फर्जन दो मोटा मोटा फेमेली साता कोईना फादर इंजिनियर कोईना डॉक्टर कोईना मोटा बिजनेसमेंट दिखरा तमे सगल्याना बद्दे पाती मा जाओ चो तमा आविस दोवारी इज़त खराब थी जासे दोस्तो वा अबबास आना पहला इस्कूल मा तो पैरेंट्स मिटिंग था थी आ मोटा इस्कूल मा सू पैरेंट्स मिटिंग रथी था थी जूजर कभी कहतो न थी पैरेंट्स मिटिंग आस्ते है आ मोटो इस्कूल से एनो कोई प कनाड़ा या आउट ओफ इंडिया छे पन एहनी आ गलस सोच ये एने अलट कड़ी राकू थो के एजुकेशन ये किलास मा कोई कंप्लेंट ना आवे ताकि पेरेंस ने बुलावानू काम पड़े तो ये पढ़ाईप मा खूब ध्याना आपता अरे यार आपी गनोश भुलक करचे कोई चीजना ध्यानज नथी राकतो केम सूठ है ये अरे आज ये इनू बर्डे छे मने कही तो उमारी क्लास रस्ती चोक्रेट लई जैस में चोक्रेट लवी तो आवे लई जाता बुली गयो अरे ये ना दोस्तों ने बुलाई ले उठो खुश ठही जाता सकीना ये कई कही नहीं के अब्बास नो डिल डुक्स है लाओ चोक्रेट समने आपो मैं आपी आउँ छू एनी बस तो इम भी घुम्टी घुम्टी जाईस है मैं साइकल पे पहला पोची जाईस सकीना ये उस्तों साथे बस से बाहर निकला अब बास एने देखे ने मुस्कुराई रहा था जूजर दिकरा जूजरा अबिकरा जूजर अब बास ने देखता है जूजर नो चहरों सफेथ पड़ी गए लो डिकरा तमाडी चोक्लेटस तमे घरे बुली आया था जूजर ये इसपी से अंदर चाला गया अब्बास घना भाडी मन से घरे आया अने सगलों सकेना ने बतायू आप मारा स्कूल में के बाया विजे सगला ने कही राखू छे बार अब्बा बहुता बिज्डिस में छे क्लास में टीचर्स ने भी कही राखू छे कि मारा अउट ओफ इंडिया रहे चे शो पेरेर्स बिटिक बार रथी आवी सकता में तमारा अब्बाना दुकान पे सफाय नू काम करू छो तमने मारा पे शरम आवे से दिखरा अब्बास गल्ती करी एने अपन कोई नॉर्मन स्कूल में दाखू थू तो ये जूता दिखावा ना रहता मा अने बावानी इ पहनत करे छे तमारा लिये अने तमने एना पे शरम आवे छे अब्बास अपने की गल्ती तो रथी की दी आनो हमना सिया हाल छे मोत उठा से तु सू कर से अब्बास सू अच्छे केम चुप छो केम सेट बेठा छो ना सकी ना पन आजे मने पोता पे शरमीन गी फिल थे पन एने एक सकसेस फादर ना आपी सको जेना से एनी इज़त वदे आजे मने पोता पे गनी शरमीन गी फिल थे देच पागल छो तमे तमे जो आपी रहा जो तमाना ताकत से बहार आना से ज़ेदा सकसेस फादर कौन हसे I'm proud of you उदास ना थाओ हमना नहनों छे मोत उठा से तो समझ से वकत निकलवा लागो उमर ना साते जूजर नी फरमाईशों भी वदवा लागी औने फ्रस्टेशन भी बेवे एनी फरमाईशों ने पूरी करता महनत करता अब बास भाई भी गनी महनत करता कर्ज लेता एना दिल मा ठू के एक डिवस ये जूजर ने मोटा मानस ना रूप मा देख से जूजर नो ग्रेजियोशन ठे गयो औने अच्छा मार्क से जूजर ये MBA की दूप जोब वास्ते हवे कंपनी मा अपलाई करू चालू करी नाखू ये सीटी मा एक मल्टीनेशनल कंपनी मा जूजर ने जोब मिली गए आओ जूजर ये आपकी डेस्क है आपका कंपनी लोगिन पासफ़र्ट मिल जाएगा सर ये सामने किसका केबिन है? कंपनी के मेनेजर का इन्शाला एक डिवस में आप उस्ट तक जैस हाई, नियो जोइनिंग हाई, जी, अरे वाँ, चलो कोई अपनू मिलू I mean के अपना वालू मिलू आ कंपनी ना ब्रांचेस मा मुमिनीन घना छे अने गुड सप्लाई करवा वाला भी मुमिनीन छे इम सुनो छे कि कमपणी ना CEO अपना कॉमिनिटी सी घना इंप्रेस्ट छे ओ एम जूजर अने सारा नी दोस्ती थेगे जूजर सारा ने लाइक करवा लागा था अने सारा भी सारा जूजर नो रिष्टो परवान चड़ी रहा थो जूजर ये सारा ने भी पोटा ना फेमेली बेग्गराउंड ना बारामा जूटू बोलुठो ताकि एनो इम्प्रेशन खराब ना थाई जूजर हवे तरक्की कड़ी ने पोटा ना मोटा फ्लेट नी प्लानिंग करवा लागा जूजर एम्पिशेस हता जे सबब गरी मेनट करता अने धीमे धीमे पोटा ना टेलेंड अने बेस परफोमेंस से तरक्की करता हुआ ये वाइस मेनेजर ना पोस्त तक पहुँची गया में आई कमीन सर अरे स्वीटी कितनी वार कयू मने सर ना बोला करो पन हवे तमे मारा बोस्त शो सर बुलाव कड़े अबबास अने सकीना गणा खुश्टा पन जूजर तरक्कीना साते साते एना मा अने बावा ने ज्यादा कम तर ने हकीर समझ वा लगा एना मनमा इम कहवे मेटू मोटू मानस छू आने पोताना मा बावा ने कोई से मिलावावा भी शरम मेश्सूस करता जूजर ना मनमा एमस हतू के ठोड़ो बेलेंस थाई जाई तो ये बीजू मकान ले लेसे ये पोटानी इंकम घर्मा ना वता हुता और पोटानी सेलरी नो गनो कम इस्सो घर्मा आपता बाकी सगलू सेव करता पोटाना ख्वाबो वास्त है आओ जुजर, अब इग ओपर्चिनिटी फो यू तीन केंडिडेट सजेस्ट हुए है मेरे रिडायर के बाद मैनेजर की पोस्ट के लिए रिपोर्ट जा चुकी है, फाइनल इंटर्व्यू इस कंपनी के CEO लेंगे, वही डिसाइट करेंगे कि कौन स्यूटेबल है ये पोस्ट कितनी इंपोर्टन है पता है ना, बड़ी सेलेरी, कंपनी, फ्लैट, गाड़ी, अलावन्स वगेरा, और कमिशन भी जुजर घना खुश था, एना सगला हुआ वो कामिल थे रहा था वाउ, बोस, हवे तो सेल्यूट माणू पड़ से अरे ना, सगलू अपता फ्यूचर वास्त्रेश चे, बस आप पोस्ट मलवा बादे, फ्लैट मली जई, फिर अपन शादी करीने शिफ्ट है जेशो चलो यार, आजे अपन फ्री चे, इंस्या नया चले, क्यो आणी बुलावी रही चे, नव मकान की दो चे अरे आओ, लोबर्ट्स, वाओ, यार, सु मकान छे, अमेजिंग, इंटेर कितनो फाइन छे, आखोने सुवाई रहो छे, गमी रहो छे वाके, अमेजिंग निंग क्रियेटिव चे, कहां से किदू, में मारा न्यू फ्लैट मां भी करावीश जी भाई, आ सगलू इंटेर वर्क, MSG, अल्यूमीनियम, एन इंटेर से करवाई उछे, हकेमु दिन भाई डोडिया घनाज क्रियेटिव चे, अने एहने वर्क एकदब प्रोफेशनल छे, एहनी कंपनी सुरत मां छे, पन इंडिया मां कोई भी जगा आपने इंटेर या अल आन मोकल से, आपने पोता ना घर नी कीज आफी देवानी, ये आपनो प्रोजेक कंप्लीट करी देचे, ताकि आवा पछी आपनो टाइम वेस ना थाई, अलग-अलग जगानों वर्क करी चुका छे, तो घनाज एक्सपीडियेंस छे, नवी-नवी क्रियेटिवीटी मां ये भी वात घर मा शेर नो दा करता, पन अब्बास अने सकीना एहना अच्छा फ्यूचर अने तरक्की वास्ते दिन रात डुआ करता, अरे वात इकड़ा, आज ते एकदम बनी थानी ने जही राच्यों, हाँ, आजे माना कंपणी नी मिटिंग छे, मारो टिफिन रेडी करी द खुदा तमारी सगली उम्मीद पूरी करें, तमने खबर छे, आजे CEO फर्स टाइम अपना ब्रांच ओफिस मा आवी रहा छे, खाली तमारा लिये, तमारा इंटर्विव वास्ते मैं आई कमिन सर, कमिन जूजर, मैंने आपकी performance record, talent, सभी चीज़े देखी, बाकी दो candidates भी experience थे, पर मैं आपको इस job के लिए recruitment करूंगा, क्योंकि आपके अखलाग भी positive point है, आपके interview की जरूरत नहीं है, report card ही काफी है, आप मेरे साथ नीचे चलिए, मैं आपको documents देता हो, submit in head office, ठेंक यू, ठेंक यू, ठेंक यू, सर, जी सर, चलिए, अबबास, आपी आओ टिफिन, प्लीज, बोकोर एसे नहीं तो दिन भर, नीचे उत्रा, एना पाचल पाचल सारा भी नीचे आया, गनी खुशी के हवे वो आप branch ना बोस थाई जासे, जूजर ये documents है, इन्हें head office में submit कर देना, मुबारक हो आपको, जूजर, जूजर, जूजर ये पल्टी ने देखो, अबबा टिफिन नहीं ने उबा था, पोटा ने कंट्रोल कड़ी ने, अबबा पासे पोचा, सूचे, आप यहां के माया चो, मड़ इज़त खराब कर सो, बेटा, तमें टिफिन बुली गया था, तमने टिफिन डेवान आयो चो, यार, पड़ेशान चो, तमारा ने अम्मी से, आज नो डिवस स्पेशल हा तो, स सफाई का काम करते हैं, CEO ये अबबास ना फेस ना तरफ देखो, अबबास गबड़ी गया, जूजर ये आपके शौप पे सफाई का काम करता है, जूजर ये मनमा सोचू, आजे तो गरबड थे गई, हवे आज CEO मरबार मा सू सोच से, नई, ये तो फरिष्टा है, जो दिलो की सफाई का काम करता है, सर मुझे पैचाना? जी, CEO ये अबबास ना पाउच हुआ, अने अबबास ने गले लगावी दिदा, कौन हुआ? मैं समीर सर, वो बच्चा, जिसके फादर के इंतिकाल के बाद पड़ाई रुकने वाली थी, पर आप फरिष्टा बन के आये थे मेर जिन्दगी में एक फादर के जैसे, समीर, तुँ? जी, सर, मैं पहली सेलेरी के साथ आपके गर आया था, पर आरोस पडोस वालों ने बोला, कि आप सीटी छोड़ कर चले गए हो, मैं तुम्हें बहुत काबिल समझता था, जुजर, और तुमारे अखलाक से इंप्रेस था, और यही सबसे बड़ा पॉइंट था तुमारे सिलेक्शन का, पर अफसोस, जो बच्चा अपने अम्मी अब्बा की रिस्पेक्ट उसकी कुर्बानी को नहीं समझता था, वो हाक दुनिया के किसी रिष्टे को समझेगा, मैंने इनकी आँखों में तुमारे बच्पन के टा जा करता, डिसपोइंटेड, अनि में बदनसीब, पर तमें तो मारा सी भी ज्यादा बदनसीब चो, गल्ती करी, तमने लाइफ पार्टनर बनावानों सोचो अनि में जूजर ने ठूके बस, वो जल्दी गरे जाई, अनि अम्मी अब्बा से माफी मांगी लेएगा सुआच्य अब्बास, एक्टम उडास छो सकीना, तमारी एक गल्तीना सबब, आज जूजर ने कनू नुकसान थयू खबर नहीं, बच्चा नू सूठ हासे अब्बाब, इतनू सब ठावा बाद भी, आप मारूस वची रहा छो कितनो नीचो मानस छो में, जिन्डगी बर आपने तकलीफ आपी जिन्डगी बर आपने तकलीफ आपी, माफी नो हगडार नथी, पन मने माफ करी दो जे पेरेंस पे प्राउट करू जो है, मैं एना पे शरम करतो रोयो, मने माफ करी दो अब्बा अरे नहीं दिकरा, फर्जन तो मा अने बावा नी पूंची होई छे फर्जन कहवा भी होई, मा अने बावा एना से कभी नाराज नथी सकता हमेशा मा अने बावा ने तरक्किना ली दुआ करता रहें, दुआ निकले से अरे समीर हाँ गुरुजी, मैं तो आपका एसान कभी नहीं उतार सकता और जूजर का पश्चात आप देखकर लगता है कि इनको गलती का एसास हो चुका है मैं जूजर को अपनी कंपनी में मैंनेजर और 20% पार्टनर्शिप ओफर करने आया हूँ ये ना समझना मैं आपका एसान उतारने आया हूँ ये तो कभी नहीं उतार सकता ये तो मेरी लालच है कि ये आपका खुन है आपकी परवरिश है मेरी कंपनी को अपनी मांदारी और अखलाक से और आगे बढ़ाएगा सोरी सर जो बच्चे मोडरन हाई एजूकेशन की चमक में अपने कम पढ़े लिखे या गरीब माबाब से शर्माते हैं उन्हें खुद पे शर्म करनी चाहिए क्योंकि यही वो रिष्टा है जो बिना किसी मिलावट के बिना किसी मतलब के आपका ख्याल दूआ और फिकर करता है दोस्तों गनीवारी उठाई चे के फरजन दो इवा मोटा मोटा लोगों मारे चे तो पोटाना माबाब नहकीर समझे चे शर्म करे चे हरगी सुना कर जो और वो फिरिष्टा चे जो बिना मतलब बिना कोई खुआईश तमारी खेर खुआईश तमारे लिए दूआ करे चे दोस्तों आज निकानी अपने फसान आविये से इंशाला शेयर कर जो दोस्तों जितना मुमिनी ने थाई सके शेयर कर जो लाइक कर जो सब्सक्राइब कर जो कमेंट्स कर जो